पानीपत के नए बस अड्डे के दिल्ली रोड पर शिफ्ट होने के बाद शहर के लोगों को रात के वक्त आने जाने में दिक्कत और ऑटो रिक्शे के ओवरचार्जिंग के कारण परेशानी हो रही है। बस यात्रियों की परेशानी टोटल न्यूज पर दिखाने के बाद स्थानीय विधायक ने परिवहन मंत्री के सामने ये बात रखी है। अब आदेश हुए हैं कि रात 10 बजे से सुबह 6 बजे के बीच रोडवेज की बसें शहर से ही होकर गुजरेंगी।
पानीपत के सामान्य बस अड्डे की दिल्ली रोड पर शहर से 6 किलोमीटर दूर शिफ्टिंग के बाद शहर के बस यात्रियों को आने जाने की परेशानी को देखते हुए अब नई व्यवस्था शुरू की जा रही है। गौरतलब है कि ज्यादातर बसें शहर से गुजर रहे 10 किलोमीटर के एलिवेटेड फ्लाईओवर से गुजरने के कारण रात को आने वाले यात्रियों की सुरक्षा और ऑटो रिक्शा की ओवर चार्जिंग से यात्री परेशान थे। टोटल न्यूज की ओर से ये खबर दिखाने के बाद शहर के BJP विधायक प्रमोद विज ने ये मामला चंडीगढ़ में परिवहन विभाग के एसीएस और निदेशक के सामने उठाया।
मैंने प्रार्थना कल ये की थी कि रात के समय ये बसों को haryana रोड की जो बसें हैं वो शहर में से नीचे से आए और यात्रियों को शहर में ही, चाहे वो गोहाना रोड पे उतारें, कुछ को कुछ को बस स्टैंड के पास उतारें, जैसे भी पहले होता था। तो मैं धन्यवाद करना चाहूँगा विर्क साहब का कि उन्होंने मेरी प्रार्थना को इमीडिएटली एक्सेप्ट किया। इससे पहले मैंने ये बात हमारे मंत्री मूलचंद शर्मा जी से भी की थी बात, और उन्होंने भी वहाँ पे टेलीफोन किया तो तुरंत कल ये काम हमारा हो गया है। इसके लिए मैं उन सबको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
अब विभाग की ओर से आदेश दिए गए हैं कि haryana, पंजाब, हिमाचल, चंडीगढ़ और जम्मू कश्मीर की दिल्ली आने जाने वाली बसें रात 10 बजे से सुबह 6 बजे के बीच पानीपत शहर से होकर गुजरेंगी। इस नई व्यवस्था से बस यात्रियों को पहले की तरह सुविधा मिलेगी। कई लोगों ने इस आदेश के बाद टोटल न्यूज को शुक्रिया कहा। Thank you. Total news, Panipat bureau.